सो friends, जैसा कि आपको पता है अभी वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है hostel warden and TGT post के लिए, जिस पर मैंने मॉर्निंग में वीडियो भी अपलोड किया था, लेकिन उसमें दोनों ही पोस्ट के बारे में बताने में वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाता है, इसलिए अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। लेकिन इस video में आपको Hostel Warden पोस्ट से रिलेटेड सारे जो भी रिक्वायरमेंट रखी गई है, क्या है, सब कुछ आपको इस video में क्लियर करूंगी। गवर्नमेंट स्कूल्स में ये Hostel Warden की वैकेंसी आई हुई है, जो कि आपकी स्थायी भर्ती है, परमानेंट भर्ती है, जिसमें आपका प्रोबेशन पीरियड रहेगा, कितने ड्यूरेशन का रहेगा मैं आगे आपको video में क्लियर करूंगी। EMRS में आपको Hostel Warden की वैकेंसी काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम में आपने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, अगर आप Hostel Warden बनना चाहते हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। साथ में हम इसमें देखेंगे eligibility, age criteria, selection procedure, negative marking रहेगी या नहीं, exam cities कौन कौन सी रहेंगी जहां पर आपको एग्जाम देने के लिए जाना पड़ सकता है, एंड posting location क्या रहेगी, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एंड प्रोबेशन पीरियड क्या रहेगा। और सैलरी अभी आप देख ही रहे हैं, सैलरी आपकी पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में आपकी सैलरी, इनिशियल सैलरी बन-, बनेगी। ओके, सो अगर आप इंटरेस्टेड हो, ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, फ्रेशर कैंडिडेट हैं, फ्रेशर के लिए है, कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, तो video को एंड तक देखेगा। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है, video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. देखिए, अभी मैं यहाँ पर आपको नोटिस बता रही हूँ, ये आपने नोटिफिकेशन तो देखा ही है और इसमें डेट आप देख लीजिए। इसके बाद Hostel Warden के लिए जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं आपको एक एक करके क्लियर करूंगी। ऑनलाइन एप्लीकेशन इसकी जो लास्ट डेट है वो 18 अगस्त है। 18 अगस्त तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं Hostel Warden पोस्ट के लिए। एंड Hostel Warden पोस्ट के लिए अगर आप आवेदन कर रहे हैं तो आपके लिए जो फीस रहेगी, एप्लीकेशन फीस एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगी। एग्जाम आपका अभी बताया नहीं गया है, डेट ऑफ एग्जामिनेशन बाद में आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, ऑफिशियल साइट पर अपडेट रहिएगा। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, तो Hostel Warden पोस्ट के लिए आपको 150 मिनट का टाइमिंग आपको दिया जाएगा एग्जामिनेशन में। ओके, सो यहाँ पर आप ये नोटिस देख रहे हैं, ये नोटिस रिलीज हुआ है। अब मैं आपको एक एक करके सारे जो Hostel Warden पोस्ट है उसके बारे में पॉइंट्स क्लियर करती हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो आप मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेकर के आपको बता रही हूँ, सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट क्लियर करूँगी। जिसमें सबसे पहले हम अगर Hostel Warden की सैलरी देखें तो सैलरी आपको लेवल 5 से रहेगी 29,200 से 92,300। अब इसमें आपके कुछ अलाउंसेज रहेंगे, वो ऐड होंगे तो लगभग आपकी 30 से 40 के बीच आपकी यहाँ पर सैलरी बनती है। सेकेंड, हम यहाँ पर देखेंगे कि इसमें वैकेंसीज कितनी आई हुई हैं। तो इसमें जो वैकेंसीज आई हुई हैं वो आप Hostel Warden के लिए देखेंगे, मेल और फीमेल दोनों के लिए हैं। मेल के लिए हैं तीन सौ पैंतीस, three hundred thirty five vacancy and female के लिए है 334, 334 वैकेंसी।
अगर हम इसमें देखें कि जो posting location, तो posting location आपकी hostel warden हो या टीजीटी, टीजीटी पर भी वैकेंसीज आई हुई है। सो इसमें आपकी जो posting location है ये आपकी जो मेरिट तैयार होगी उस पर डिपेंड करेगा और रीजनल लैंग्वेज जो आप क्वालिफाइंग एग्जाम होगा उसमें आपका जो रीजनल लैंग्वेज है उस पर डिपेंड करेगा। और इसमें भी बताया गया है कि आपकी पोस्टिंग ऑल इंडिया में कहीं भी EMRS में की जा सकती है। ओके, इसकी जो टोटल वैकेंसीज हैं hostel warden male and female दोनों के लिए छः हज़ार छः सौ, सॉरी, छः सौ उनहत्तर हैं, six hundred sixty nine total vacancies हैं मेल और फीमेल दोनों की मिलाकर के। कैटेगरीज वाइज देखेंगे तो कैटेगरीज वाइज भी अनरिजर्व्ड में मेल के लिए एक सौ सैंतीस है, फीमेल के लिए एक सौ छत्तीस है। ई डब्ल्यू एस में थर्टी थ्री, थर्टी थ्री दोनों के लिए है। O B C N C L में भी नाइन्टी नाइन्टी दोनों के लिए है। एस सी एस टी सभी में इक्वल है, बस अनरिजर्व्ड में एक वैकेंसी कम है, एक पोस्ट कम है फीमेल के लिए। ओके, सो कैटेगरीज वाइज आप यहाँ देख लीजिएगा। एंड इसमें H I V I P W D candidate के लिए, एक्स सर्विसमैन के लिए भी सिक्सटी सिक्स रखी गई हैं। और इसमें जो प्रोबेशन पीरियड आपका रहेगा, ये selected candidate will initially be on probation period, क्योंकि यहाँ पर जो भी government job रहती हैं, परमानेंट भर्तियाँ आती हैं, उनमें कुछ ड्यूरेशन दिया रहता है, एक साल या दो साल का प्रोबेशन पीरियड, उसके बाद स्थायी भर्ती की जाती है। तो इसमें जो प्रोबेशन पीरियड है वो टू ईयर का है, दो साल का प्रोबेशन पीरियड है, विच कैन बी एक्सटेंडेड. अगर सेटिस्फाई नहीं होते हैं आपके वर्क से तो उसको आगे एक्सटेंड किया जा सकता है। ठीक है, during the probation period services of probationer can be terminated at any time without assigning any reason therefore. So probation period के टाइम पर आप स्थायी नहीं होते हैं, लेकिन सक्सेसफुली कंप्लीट अगर आप कर लेते हैं तो स्थायी हो जाते हैं। एंड यहाँ पर जो परमानेंट वैकेंसीज रिलीज होती हैं सभी में प्रोबेशन पीरियड होता है और ये आप सक्सेसफुली हो भी जाता है, अच्छे से हो जाता है। अब इसके लिए अगर हम एलिजिबिलिटी देखेंगे तो hostel warden की जो पोस्ट है इसमें अपर एज लिमिट 35 ईयर है। अब किसी ने मेरे से प्रीवियस जो मैंने वीडियोस अपलोड किए हुए हैं मॉर्निंग में, उसमें कमेंट किया था कि मैं 22 ईयर की हूँ, क्या मैं इसमें अप्लाई कर सकती हूँ? तो देखिए अपर एज लिमिट 35 ईयर होनी चाहिए। मिनिमम एज जो रखी गई है वो आपकी 21 है, 22 है, 23 है, 24 है, कुछ भी है, क्योंकि सिर्फ आपका यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगी गई है। अब बैचलर डिग्री आप 21 ईयर में कंप्लीट कर लेते हैं तो मिनिमम 21 होनी चाहिए एंड मैक्सिमम 35। ये जनरल कैंडिडेट के लिए है, रिजर्व कैटेगरीज के लिए रिलैक्सेशन रहेगा जो कि 55 ईयर्स तक का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। सो, अगर आपने 4 ईयर का इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्सेज किए हुए हैं रीजनल कॉलेज से जहाँ से भी, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, या फिर बैचलर डिग्री अगर आपने ली हुई है रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट से तो भी आवेदन कर सकते हैं। सो एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जनरल कैंडिडेट 35 ईयर तक इसमें आवेदन कर सकते हैं।
मोड ऑफ एग्जामिनेशन देखेंगे तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन इसमें आपका होगा O M R based. Pen और पेपर पर आपका ये एग्जाम होगा, कंप्यूटर पर एग्जाम नहीं होगा, पेन एंड पेपर मोड पर आपको एग्जाम देना होगा। Choice of medium of question and exam papers, तो इसमें आपको मीडियम चूज भी कर सकते करना होगा, जिसमें जैसे अगर आपका हिंदी मीडियम है तो आप हिंदी में सभी के आंसर दे सकते हैं, इंग्लिश मीडियम से है, अगर आपका मीडियम इंग्लिश है तो आप इंग्लिश में भी आंसर दे सकते हैं। दोनों में से किसी एक लैंग्वेज में आप आंसर देंगे, ओके, पेपर को सॉल्व करेंगे, लेकिन जो इंग्लिश लैंग्वेज वाला होगा उसको आप इंग्लिश में ही करेंगे। एंड यहाँ पर दिया गया है, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि इसमें जो हॉस्टल वार्डन का एग्ज़ाम होगा वो कैसा होगा। तो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, 120 मार्क का रहेगा हॉस्टल वार्डन के लिए। फ-, सिक्स पार्ट आपके इसमें दिए गए हैं, देख रहे हैं आप। पार्ट वन में आपको जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन आएंगे, पार्ट सेकंड रहेगा reasoning एबिलिटी का, पार्ट थर्ड रहेगा नॉलेज ऑफ आईसीटी का, एंड पार्ट फोर रहेगा knowledge of POCSO and other जो भी चिल्ड्रन सेफ्टी रिलेटेड जो एक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड रहेगा। एंड पार्ट फिफ्थ रहेगा एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड का, एंड पार्ट जो सिक्स रहेगा वो लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी का रहेगा, जिसमें आपकी general Hindi, general English and regional language रहेंगी, और ये टेन मार्क का, ईच सब्जेक्ट टेन मार्क का, हिंदी भी टेन की रहेगी, इंग्लिश भी टेन का और रीजनल लैंग्वेज टेन की। तो ये यहाँ पर आपके रीजनल लैंग्वेज आपको चूज करनी होगी, ठीक है। ये आप यहाँ पर इतनी सारी रीजनल लैंग्वेजेस आप देख रहे हैं, ये रीजनल लैंग्वेजेस में से कोई एक आपको चूज करनी होगी। रीजनल ये जो आपके लैंग्वेज का रहेगा thirty question thirty marks, and बाकी के आप देख रहे हैं जनरल अवेयरनेस से टेन क्वेश्चन आएंगे, reasoning से ट्वेंटी आएंगे, नॉलेज ऑफ आईसीटी से ट्वेंटी आएंगे, एंड जो चिल्ड्रन एक्ट से रिलेटेड टेन आएंगे, एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड से थर्टी आएंगे। Total one twenty question one twenty marks के, दो घंटे का, दो घंटे एंड ढाई घंटे का यहाँ पर आपको टाइमिंग दिया जाएगा। लैंग्वेज इनमें से कोई एक आपको चूज करनी होगी, ठीक है। इसके बाद है ऑप्शन ऑफ रीजनल लैंग्वेज, तो यहाँ पर ऑप्शन आपको दिए जाएंगे जिसमें से आप चूज कर सकते हैं। मार्किंग स्कीम, तो one mark shall be awarded to every correct answer, और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, zero point two five mark minus किया जाएगा अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं, एक भी रॉन्ग आंसर अगर आप देते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव के हिसाब से आपका मार्क माइनस किया जाएगा। अब हम बात करेंगे इसमें एग्जामिनेशन सिटीज़ की। तो एग्जामिनेशन सिटीज़ कहाँ हैं, स्टेट वाइज आप देख लीजिए किस स्टेट में आपको कहाँ पर एग्जामिनेशन सिटी, और जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपको वहाँ पर एग्जामिनेशन सिटी का, अ, फिल करना होगा। एंड यहाँ पर सिटी कोड दिए गए हैं जिनको आप उसमें फिल करेंगे। अंडमान निकोबार से हैं तो आंध्र प्रदेश से हैं तो विजयवाड़ा रहेगा, अरुणाचल प्रदेश से हैं तो ईटानगर रहेगा, आसाम बिहार से हैं तो पटना रहेगा, छत्तीसगढ़ से हैं तो रायपुर रहेगा, दमन एंड दीव से हैं या दिल्ली से हैं, गोवा से हैं, आप जिस भी स्टेट से हैं वहाँ का आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ पर रहेगा।
अगर हम यहाँ पर देखें मध्य प्रदेश का, तो मध्य प्रदेश का जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो भोपाल मीन्स कैपिटल में रहेगा, राज्य की राजधानी में एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। महाराष्ट्र में है तो मुंबई रहेगा एंड अगर आप उड़ीसा में हैं तो भुवनेश्वर, पंजाब में है तो चंडीगढ़, जो स्टेट की राजधानी है वहां पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। राजस्थान से हैं तो आपका जयपुर में रहेगा। सिक्किम से हैं तो गंगटोक, तमिलनाडु, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश से हैं तो लखनऊ में रहेगा। उत्तराखंड से हैं तो देहरादून रहेगा। वेस्ट बंगाल से कोलकाता रहेगा। तो आपके राज्य की जो राजधानी है वहां पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर मींस आप जिस भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं आपको आपके स्टेट में एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। ये आप जब फॉर्म फिल करेंगे, अप्लाई करेंगे, उस टाइम आपको फिल करना होगा। सो friends, ये थी गवर्नमेंट स्कूल यानी EMRS में जो वैकेंसी आई है हॉस्टल वार्डन की, स्थायी भर्ती है, यानी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी हमने सब कुछ देख लिया। Eligibility upper age limit 35 है, आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। Age criteria, selection procedure, written examination होगा आपका, सिर्फ कोई इंटरव्यू नहीं होगा, रिटन एग्जामिनेशन होगा। नेगेटिव मार्किंग रहेगी 0.25 मार्क्स से। एग्जामिनेशन सिटीज हमने देख ली, सभी स्टेट के जो कैपिटल्स हैं, राजधानी है, वहां पर आपको सेंटर मिल जाएगा। पोस्टिंग आपकी ऑल इंडिया में कहीं भी की जा सकती है और डिपेंड करता है आपकी जो रीजनल लैंग्वेज आपने सिलेक्ट की है उसके बेस पर भी आपको पोस्टिंग दी जाएगी। इसके बाद एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा वो भी हमने देख लिया। सो सारी इन्फॉर्मेशन आपको हॉस्टल वार्डन के बारे में इस video में दी गई है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो और ये इन्फॉर्मेशन आपको काफ़ी हेल्पफुल रही हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और अगर आप चाहते हैं टीजीटी की जो वैकेंसीज है उससे रिलेटेड भी मैं एक अलग से वीडियो अपलोड करूं तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा एंड ये वीडियो आप शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.